दोस्तों अगर आपके फ़ोन का स्टोरेज बार बार जल्दी फुल हो जाता है और आप इस वजह से बहुत परेशान हैं, भाई मैं अपने फ़ोन में ज़्यादा कुछ रखता भी नहीं हूँ, ना ही फ़ोटो ना ही वीडियो ना ही ऑडियो, फिर भी जो मेरे फ़ोन का स्टोरेज है ना वो फुल ही रहता है। और पता है इस प्रॉब्लम को कई लोग फेस कर रहे हैं, तो इसी प्रॉब्लम को लेकर मैं आपको आपके फ़ोन के अंदर ही कुछ ऐसे हिडन सेटिंग के बारे में बताने वाला हूं जिसका इस्तेमाल करके आप अपने फ़ोन के पूरा का पूरा स्टोरेज को खाली कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, उसके लिए आपको कुछ भी डिलीट नहीं करना है, ना ही फोटो ना ही वीडियो ना ही ऑडियो ना ही कुछ आपको अपने फ़ोन से डिलीट करना है, फिर भी आप अपने फ़ोन से पूरा का पूरा स्टोरेज खाली कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन के अंदर खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा जो कि हिडन सेटिंग होता है, जो कि आपको खुद से अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना होगा। तो वह सेटिंग्स कौन सा है, उसे कैसे यूज करना है, तो वीडियो को जरा सा भी स्किप नहीं कीजिएगा। तो चलिए उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं। उससे पहले आप सबसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, अगर दोस्तों हमारे चैनल पर नए हैं तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और गाइज कंटिन्यू इस वीडियो को देखते रहिए। तो आइए दोस्तों हम बताते हैं कि किस तरीके से आप अपने फ़ोन के स्टोरेज को खाली कर सकते हैं, वो भी बिना कुछ डिलीट किए, ना ही फोटो ना ही वीडियो ना ही ऑडियो, कुछ भी आपको डिलीट करने की जरूरत नहीं है। आपका फ़ोन का स्टोरेज है ना दोस्तों, वो पूरा का पूरा खाली हो जाएगा। सब कुछ इस वीडियो में आपको live proof step by step करके दिखाने वाला हूँ। वीडियो बहुत ही काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और वीडियो बहुत ही काफ़ी ज़्यादा यूजफुल नॉलेजफुल होने वाला है। तो चलिए फ्रेंड, समय ना वेस्ट करते हम करते हैं वीडियो को स्टार्ट। उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, हम सबके फ़ोन के अंदर एक एप्लीकेशन होता है जिसका नाम होता है प्ले स्टोर। देख रहे देख सकते हैं दोस्तों, ये प्ले स्टोर आप सभी के फ़ोन के अंदर देखने को मिलेगा। हम प्ले स्टोर से हम अपने फ़ोन के पूरे के पूरे स्टोरेज को खाली कर सकते हैं। कैसे करना है सब कुछ दिखाने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों हम सबसे पहले अपने फ़ोन के प्ले स्टोर को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे फ़ोन के प्ले स्टोर को ओपन कर लिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए जो आपका प्रोफाइल लोगो है इस पर क्लिक करना है। जैसे आप प्रोफाइल लोगो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग दिया हुआ है मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे एक सेटिंग है मैनेज का, मैनेज पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख रहे हैं जितने आपके फ़ोन के एप्लीकेशन ये यहाँ पे टोटल एप्लीकेशन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ यहाँ पे लिखा हुआ डिस डिवाइस, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे डिस डिवाइस, यहाँ नोट इंस्टॉलेड। तो जब नोट इंस्टॉलेड के अंदर आएंगे, यहाँ पे होता क्या है ना दोस्तों, नोट ये एप्लीकेशन है दोस्तों जो आप अपने फ़ोन के होम स्क्रीन से डिलीट कर दिए हैं, ठीक है, जो आप अपने फ़ोन के होम स्क्रीन से डिलीट कर दिए इस एप्लीकेशन का यूज करके आप आपके, आपके फ़ोन में ये सारा एप्लीकेशन नहीं है। देखिए हमारे फ़ोन के अंदर में ये सब देखिए क्रिक बर्ड, ड्रीम इलेवन, ये सब फेसबुक आज तक ये सब एप्लीकेशन नहीं है। आपको हम दिखा रहे हैं। देखिए कहीं भी ये एप्लीकेशन हमारे फ़ोन के अंदर नहीं है। हम इस एप्लीकेशन को यूज करके और अपने फ़ोन से डिलीट कर लिए, फिर भी हमारे ये प्ले स्टोर के अंदर दोस्तों में, ये प्ले स्टोर के अंदर नोट इंस्टॉलेड के अंदर में दोस्तों ये देखिए हमारे फ़ोन का स्टोरेज को फुल करके रखा है, क्योंकि यहाँ पे ये हमारे स्टोरेज को घेर कर रखा है जिससे हमारा फ़ोन का स्टोरेज जल्दी फुल हो जाता है। तो आपको यहाँ पे करना क्या है दोस्तों, आपको ऐसे सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट करना है। देखिए ऐसे ऐसे जब हम देखिए यहाँ पे देखिए दोस्तों, देखिए जब हम एक एप्लीकेशन को सेलेक्ट किए तो उन्नीस एम बी है, अब दो एप्लीकेशन को छियासठ एम बी, एम बी तीसरे एप्लीकेशन को सिलेक्ट कर रहे हैं तो एक सौ इक्कीस एम बी, तो इसी तरह से चौथे को तो यहाँ पे एक सौ उनचालीस एम बी। यहाँ पे देखिए जैसे जैसे हम यहाँ पे दोस्तों एप्लीकेशन को सेलेक्ट करेंगे वैसे वैसे हमारे यहाँ जो ना फ़ोन का मेमोरी जो है खाली होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दो सौ साठ एम बी। तो इसी तरीके से दोस्तों आप जब से फ़ोन लिए होंगे प्ले स्टोर के अंदर आप फ़ोन के होम स्क्रीन यानी होम स्क्रीन से एप्लीकेशन को डिलीट कर देते हो, रिमूव कर देते हो, पर यहाँ पे प्ले स्टोर के अंदर नोट इंस्टॉलेड के अंदर ये आप आपने डिलीट नहीं करते हो, जहाँ पे आपका फ़ोन का स्टोरेज बहुत, आप हो सकता है जब से आपने नया फ़ोन लिया है डेढ़ सौ दो सौ एप्लीकेशन का यूज करके आपने बिल्कुल इस्तेमाल करके आपने होम अपने मोबाइल को होम स्क्रीन से डिलीट कर दिया हो, रिमूव कर दिया हो, पर यहाँ से आपने डिलीट नहीं किया है तो आपको यहाँ पर स्टोरेज घेर के रखा हुआ है। तो आपको यहाँ पे देखिए डिलीट है, डिलीट पे क्लिक करना है, यहाँ पे रिमूव कर देना है। जैसे रिमूव कर देंगे तो यहाँ पे आपका फ़ोन का स्टोरेज पूरा फ्री हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये पहला सेटिंग था। देखिए यहाँ पे ध्यान से अब हम आपको दूसरा सेटिंग बताएंगे, तीसरा सेटिंग बताएंगे, ध्यान से देखिएगा। दूसरा सेटिंग आपको बताएंगे, आपको अपने फ़ोन के सेटिंग के अंदर आना है, ठीक है। जब आप अपने फ़ोन के सेटिंग के अंदर आएंगे तो यहाँ पे देखिए दोस्तों एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है एडिशनल सेटिंग। इस एडिशनल सेटिंग के अंदर आपको आना है, ठीक है। जब यहाँ एडिशनल सेटिंग के अंदर आएंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिला जिसका नाम होता है डेवलपर ऑप्शन। ये डेवलपर ऑप्शन आपके फ़ोन के अंदर पहले से ऑन नहीं मिलेगा, इसे ऑन करना पड़ता है। कैसे ऑन करना है, ये देखिए डेवलपर ऑप्शन के अंदर सैकड़ों सेटिंग आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस सेटिंग को कैसे ऑन करेंगे, इसके लिए दोस्तों आपको सबसे पहले जाना पड़ेगा अबाउट फोन के अंदर। जब अबाउट फोन के अंदर आएंगे तो यहाँ पे देखिए बिल्ड नंबर के नाम से सेटिंग, इस पे सात से आठ बार टैप करना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ जैसे करेंगे तो यहाँ डेवलपर मोड ओपन हो जाएगा, ठीक है। ये देखने को कहाँ मिलेगा आपको, एडिशनल सेटिंग के अंदर। जब एडिशनल सेटिंग के अंदर में आएंगे तो यहाँ पे ये डेवलपर ऑप्शन आपका ऑप्शन जो है ऑन हो जाएगा। जब ऑन हो जाएगा तो इसी के अंदर एक सेटिंग देखने को मिलेगा, allow apps on external storage वाले सेटिंग को ऑन कर देंगे डेवलपर ऑप्शन के अंदर। तो ये सेटिंग दोस्तों जानते हैं क्या करेगा, आपके फ़ोन के जितने पचास साठ एप्लीकेशन होते हैं उस एप्लीकेशन को ये जो है ना, ये जो है यहाँ पे ये सेटिंग को ऑन कर देना है और आपके फ़ोन के अंदर एक मेमोरी कार्ड लगा देना है। चार जी बी, आठ जी बी, दस, सोलह जी बी, जितना जी बी का लगा दीजिएगा तो जितने आपके फ़ोन के अंदर जो है ना एप्लीकेशन है जितने, वो सारा मेमोरी कार्ड में चला जाएगा, जिससे आपका फ़ोन का स्टोरेज पूरा का पूरा खाली हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे ये दो नंबर का सेटिंग है, इंपॉर्टेंट सेटिंग है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ से बैक जाना है, बैक जाना है, ठीक है, बैक जाना है। यहाँ पे जितने भी आपके फ़ोन के ये एप्लीकेशन होते हैं दोस्तों, देखिए दोस्तों यहाँ पे जितने भी इस एप्लीकेशन पे लॉन्ग प्रेस करना है। जैसे आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ऐप इन्फो का ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ स्टोरेज यूज है, इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिख रहा है यहाँ पे केबी आपका फ़ोन जो है ना एक एप्लीकेशन, जब एप्लीकेशन को आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हैं उस समय एप्लीकेशन का जो साइज होता है वो छोटा होता है। जैसे आप अपने फ़ोन में यूज करते हो दोस्तों उसका साइज बड़ा हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए छः सौ अड़सठ के भी हमारा ये एक एप्लीकेशन हमारे फ़ोन का स्टोरेज घेर के रखा हुआ है। तो आपको यहाँ पे क्लियर कैश कर देना है। जैसे आप क्लियर कैश करोगे तो यहाँ पे देखिए जीरो हो जाएगा, तो आपका फ़ोन का स्टोरेज यहाँ पे फ्री हो जाएगा। इसी तरीके से दोस्तों एक एप्लीकेशन हमारा इतना जगह, यहाँ पे जब दूसरे एप्लीकेशन पे लॉन्ग प्रेस करोगे, यहाँ पे ऐप इन्फो पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए दोस्तों यहाँ स्टोरेज पे क्लिक करोगे तो ये भी देखिए दो सौ सोलह के भी घेर के जगह रखा हुआ है मैसेज। आपको इस पर क्लिक करना है, क्लियर कैच कर देना। तो ऐसे आप अपने फ़ोन के अंदर ये जितने भी एप्लीकेशन है सारे एप्लीकेशन के ऊपर लॉन्ग प्रेस करके ऐप इन्फो के अंदर जाकर दोस्तों आप क्लियर कैच कर दोगे डाटा का, तो आपका फ़ोन का स्टोरेज है ना वो पूरा का पूरा खाली हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आपका फ़ोन जो है ना भरने का नाम नहीं लेगा। अगर आप अपने फ़ोन के अंदर एक मेमोरी कार्ड लगा देते हो और डेवलपर ऑप्शन के अंदर जाकर उस सेटिंग को ऑन कर देते हो तो ये जितने भी एप्लीकेशन है ना वो सारा मेमोरी कार्ड में चल जाएंगे और आपका जो भी बत्तीस जी बी, सोलह जी बी, चौंसठ जी बी का ये इंस्टॉलर स्टोरेज है वो पूरा का पूरा फ्री हो जाएगा। तो दोस्तों हम वीडियो में इसी सेटिंग के बारे में बता रहे थे। हमारी वीडियो से कुछ सीखने को मिली हो, वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, मिलते हैं एक नई टॉपिक के साथ नई वीडियो।